टॉपिक है बिहार के जो महत्पूर्ण इतिहासिक महापूरूस हुए हैं उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले हम लोग प्राचीन भारती है जो इतिहास से जुरे हुए महापूरूस हैं उसके बारे में फिर जो आपका मद्ध कालीन भारते इतिहास से जुरे व प्रेक्ति के बारे में हम लोग उनके जीवनी को भी देखेंगे, कहां जन्म हुआ और उन्होंने क्या-क्या काम किया है इस धरातल पर, उसके बारे में देखेंगे, बिहार से जुकी जुरे हुए महापुरूस हैं, तो निश्चित रूप से आपके एक्जाम में यहाँ से को question पूछे गए हैं TRE 1 में भी TRE 2.0 में भी ठीक है अब जो टॉपिक है वो आपके लिए TRE 3 के लिए भी महापूर्ण है ठीक है बिहार के परमुख बैक्तित महापुरूश तो सबसे पहले हम लोग प्राचीन इतिहास के बारे में पढ़ेंगे और प्राचीन इतिहास के जो मह पूरूश हैं उसमें सबसे पहला जो नाम आएगा वो आर्जभट का आएगा यहां से आपके इतिहास में भी कोश्चन पूछे जाते हैं और बिहार स्पेस्फिक अस्तर पे भी कोश्चन यहां पे पूछे जा सकते हैं जब हम लोग चंद्रगुप्त मौर्ज के बारे में पर रहे थे मौर्जवंस की क्या जो सरस्थापक के सकते हैं या अस्थापना करवाने में चानक ने एक जो भूम का अदा की है ठीक है तो यहां पर स्वारी चानक इसके नीचे है स्वारी अभी हम लोग पर रहे आरजभट के बारे में तो आरजभट एक परसिद्ध गनितग्गे है ठीक है आरजभट क्या है गुप्तकाल के एक परसिद्ध गनितग्गे है जो की एक खगोल सास्त्री भी थे और इन्होंने सुन्न की खोज की थी और सुन्न के खोज के बाद ही अभी बर्तमान में साइंस अंत्रिक्ष विज्ञान के छेत्र में आगे वड़ पाया तो इसमें बहुत बड़ा योगदान जो है आर्जभट का है ये प्राचीन भारति इतिहास के महान कह सकते हैं खगोल सास्त्री के रूप में जाने जाते हैं गनी तग भी थे तो आर्जभट के बारे में सबसे पहले जानेंगे गुप्त काल किस काल के थे आर्जभट तो गुप्त काल के थे देखिए कई बार इनके जन्म कहां पे हुआ था इसको लेके मतभेद रहता इतिहास कारों के बीच में कई लोग पटना बताते हैं जबकि कई इतिहास कार इसको दक्षिन भारतिये मानते हैं आर्जभट कि तो कई बार पुछेगा दसमलव ऐवं सुनन क्या विस्कारक कोन थे तो याद रखेगा दसमलव ऐवं सुनन के जो अविस्कारक थे वो आर्जभठ Today उन्होंने ग्रंथवी लिखा है it's work Hattiam जो की अपने धुरी पर जो सुर्जिके चारो और घूमती है चक्कर लगाती है इसके बारे में उन्होंने उस समय में सिध्यांत दे दिया था जो कि पूरे विश्व में आपको बाद में चल करके कौपर निकस ने दिया जो बाद में आगे चल करके सिध्यांत वो सिध्यांत कहीं न कहीं हमारे प्राचीन इतिहास में नहीं आर्जभट ने दे दिया था ठीक है इनका जन्म माना जाता है पाटली पुत्र के कुसुमपूर जगह में लेकिन कई इतिहासकार इसको ले करके मतभेद पैदा करते हैं कई लोग इसको दक्षिन भारते बताते हैं बीजगनित की प्रारंबिक अधारसीला इनहीं के भूमका मानी जाती है और जो आर्जभटियम महतपून गरंथ है वो आर्जभट के द्वारा ही लिखा गया है जो कि गुप्तकाल के परसित गनी तक एवं खगोल सास्त्री हैं तो यह याद रखिएगा और उसमें उन्होंने पिर्थवी जो अपने धूरी पर घूमती है औ आर्जभटियम 628 SST का TRE 2.0 में आपका एक फोल्डर होगा ठीक है study material for print उसमें आपके सारे डाले हुए है ठीक है 628 वाले जो भी लोग है वो आपका जो भी material है चाहिए history, geography, quality, economics सब डाउनलोड कर लिजे उसमें एक फोल्डर है content में study material for print लिखा हुआ होगा उससे आप डाउनलोड कर लिजे आपको पढ़ना है सारा विश्वितिहास भी पढ़ना है modern भी पढ़ना है आधनिक modern और आपका medieval और initial सब पढ़ना 628 वाले उसको सब पढ़ना ठीक है 125 में modern पर 20 फोकस किजेगा लेकिन ये सब topic तो सब को पढ़ना ठीक है चले ये सब चु चानक की चर्चा हमने सुरू में ही कर दिया था यही है चानक के चानक के वारे में आप लोग जानते होंगे इनके कई नाम है इनके नाम जो है विश्नु गुप्त भी इनको कहा जाता है कोटिल के नाम से भी जाने जाते हैं चुकि कूट नीती में बहुत जैदा पारंगत इसलिए इनको कोटिल भी कहा गया है कुट नितिग भी है यह राजनितिग तो हैं ही ठीक है तो चानक जो है चंद्रगुप्त मौर्ज के महामंत्री थे और आपको पता होगा कि जो चंद्रगुप्त मौर्ज है इनहीं के मदद से गद्दी पे बैठा था घनानंद की हत्या भी यह ते ऑर साफ उसके राजो नितिक गुरु भी दे और कैसक्ते हैं कि पत पडर्शक के रूप में भी यह जानेória जाते हैं किसके तो चंंदगुपत मा välज के ठीक है और यह कुट नितिक थे this जिस कारण से इनका नाम कोटिल भी रखा गया था, कोटिल भी लोग इनको कहते थे और साथ-साथ इनके अनेक नाम है जैसे बिश्नु सर्मा, इनका नाम बिश्नु सर्मा के नाम से भी जाना जाता है। सम्बंधित जो आपका जो अर्थ सास्त्र किताब है गरंथ है उसके रचाइता ये कई बार कोशन पुछा है कि अर्थ सास्त्र गरंथ है उसके रचाइता कोन थे तो याद रखेगा चानक की या विश्नुगुप्ति या कोटिल तिनों एक ही व्यक्ति का नाम है वही थे और उस समय अर्थ सास्त्र में सब्तांग सिध्धानत के बारे में चर्चा किया है राजा और उसके साथ अंग क्या क्या होने चाहिए उसकी चर्चा है साथ साक मौर्ज परसासन और मौर्ज का समाज किस परकार से वहां बटा हुआ है कई मतलब कई जातीगत उसके बारे में इन मौर्ज कालीन समाज के बारे में अच्छे से बताये गया कि समाज कितने बर्णों में बटा हुआ है और सुद्र के बारे में महिलाओं के इस्थिति के बारे में बहुत अच्छे से यहां पे इन्होंने चर्चा किया है तो मौर्ज कालीन समाज का दरपन यह अर्शास्त्र ही ह ठीक है और इसमें राजा के सब्तांग सिध्यांत राजा और उसके साथ अंग खास करके मतब सरीर के अंग से राजा और उसके जो सहयोगी है उसका वर्णन यहां पर सब्तांग सिध्यांत में किया गया है तो कई बार पुछेगा कि सब्तांग सिध्धान्त जो है कहां पर वर्णित है तो यह है आपके अर्षास्त्र में ही वर्णित है और अर्षास्त्र के रचैता कौन है तो याद रखेगा विश्णु गुप्त चानक के कोटिल तीनो एक ही व्यक्ति का नाम है ठीक है तो यह प्राची नितिहास के बहाँ पुरूस के बारे में हम लोग एक एक करके पर रहें चुकि बिहार स्पेसल वे यहां से एक दो कोशन निश्चित रूप से आपके एकजाम में पूछे जाते हैं विपी असी में तो इसलिए अच्छे से आप लोग ध्यान से समझने का प्रियास क तो जो नीचे में डिस्क्रिप्सन बॉक्स में भी लिंक चल लागा ठीक है तो उसको उस पर भी आपना हाई लिख करके अपना प्यमेंट एसकीन स्वाट पहेद दीजीएगा वार्षप गुरूप में सामिल होने के लिए तो मैं आपको वार्षप गुरूप में सामिल कर हैं और वैदी गरंथे के मंत्र की रचनाओं में इनकी भूंका है इनका वर्णर रमाइन महाभारत और अनेक महापुरानों में मिलता है जो विदेह के राजा जनक के समकालीन थे जो विदेह आरन्यक जंगलों में रह करके लिखा जाने वाला गरंथ होता है और सत्पत ब्रह्मन ठीक है यहाँ पर तीन जो महत्पून गरंथ है सत्पत ब्रह्मन एक गरंथ है विरिद आरन्यक एक आरन्यक ये भी गरंथ है और साथ साथ यागवल्लक अस्मिर्ट ये तीनों यागवल्ल रखके द्वारा लिखा गया है जो की एक कह सकते हैं कि समकालीन बहुत बरे उस समय के ठीक है प्राचीन समय में बैदिक समाध है उस समय में ये परमुक रचनाकार थे और इन्होंने असलोक की रचना की है और उन्होंने कई गरंथ की भी रचना की है यागवल्लक के वारे में तो यहां से जाइदा उतना बहत्पूर नहीं है या गवल्लकाज तक पूछे नहीं गए हैं तो उमीद है कि नहीं ही पूछे जाएंगे लेकिन अब जो है आपका मद्ध कालीन इतिहास के बहुत सारे कोश्चन आपके एकजाम में पूछे गए हैं ठीक है खास करके सेर सासू उसके रूप में यह जाने जाते हैं इन्होंने 1540 से 45 तक दिल्ली में सासन किया यानि कह सकते हैं कि वहां पर दिल्ली सल्तनत के सासक के रूप में काम किया और बहुत जैदा इन्होंने काम किया ग्रेंट टेंक रोड का निर्मान किया सिक्के चलवाए जगर जगर डाग घर बनवाए ठीक है यातायात जो है उसकी विवस्था की यातरी पराव बनवाए अस्पताल बनवाए तो सेरसा सूरी अपने आप में एक महान सासक के रूप में अफगानी सासक है जो की दिल्ली सल्तनत पर कबजा करते हैं चुकि बिहार के हैं इसलिए बिहार के महापुरूस मे इनका भी नाम आता है सेर्षा सूरी का, ठीक है सेर्षा सूरी के बारे में आप लोग मध्यकाली नितिहास में पड़ते ही 1540-45 का period इनका सासन का रहता है, अफगाण शासक सेर्षा जिसका मूल लाम कई बार पूस देगा कि सेरसा का मूल नाम क्या था तो याद रखेगा सेरसा का जो मूल नाम था वो फरीद खाँ था सेरसा का अगर कोई पूछे आपका कि मूल नाम क्या था तो ये कोश्चन एक जाम में पूछे गए है सेर साका मूल नाम फरीद खाँ था क्या था सेर साका मूल नाम तो फरीद खाँ था और इनका जन्म 1472 इस्वी में पंजाम में बांजवारा एक जगह है वहीं पे हुआ था इनके पिता हसन खाँ सासा राम के जागिरदार था जागिर्दार यानि एक परकार से कह सकते हैं जमीन का मालिक हुआ करता था तो चुकि उस समय दिल्ली सल्तनत का सासन है तो हर एक छेत में जैसे समंती होते हैं उसी परकार से जागिर्दार हुआ करते थे तो हसन खां इनके पिता का नाम था जो की कहां के सासा राम तो सासा राम का मकवारा का भी निर्वान सेरसा सूरी नहीं करवाया था आगे चल करके या बावर के समय बिहार का राजपाल निक्त हुआ था कौन तो हसन खां जो है वो नहीं ये स्वरी ये इनके बारे में बोला है सेरसा सूरी के बारे में तो जब बावर का सासन हो रहा था तो उस समय यह राजपाल भी इसको नुक्त किया गया था किसको सेरसा सूरी को 1549 इसमी में 14 के युद में हुमायू को सामना करना परा और हुमायू इसमें हार जाता है और सेरसा सूरी बिजित हो जाते हैं और 1540 में सेरसा ने हुमायू को सरहिंद के युद में पुना प्राजित किया और भारत छोड़ने पर विवस किया और बाद में चल करके जो है हुमायू दिल्ली सल्तनत को छोड़ करके बाहर भाग जाता है और फिर वहाँ पर दिल्ली सल्तनत पर किसका सासन हो जाता है तो सेर 1545 कह सकते हैं 1540 से ले करके 1555 तक दिल्ली सल्तनत पर अफगानी सासको का ही कबजा रहता है चुकि 1540 से 45 तक ही सेर सासूरी रहते हैं उसके बाद अफगानी सासकों असासन करते हैं फिर आगे चल कर आपको पता ही होगा 1556 में युद होगा ठीक है तो यहाँ पर है युद में पुना प्राजित कर भायो छोडने पर विवस कर दिया और सेर खां की उपाधी ले करके सेर खां चुकी एक ही वार में सेर को मार दिया था एक ही तलवार से तो इसलिए पहले नाम इसका क्या था फरीद खां आगे चल करके इसका नाम सेर खां हुआ और फिर आगे चुकी अपराज की अस्थापना किया और पूरा नाम इसका सेरसा सूरी हो जाता है ठीक है सर पॉल्टिकल साइंस का अलग से कोश्चन रहेगा या PDF ही काफी है देखिए PDF काफी है आप concept को पढ़िए objective के लिए हमने बार बार आपको बोला lucent objective भी आपके लिए sufficient है और test जो भी है वो लगा लीजिए जो एप में content में डाले हुए है उसको लगाई है और previous year का जो हमने PDF भेज दिया है BPSC का WhatsApp गुरूप में उसको भी परतरी इतना ही sufficient है जैदा माथा पची करना नहीं है question जब भी आएगा तो वो theory से ही related आता है और easily बन जाता है इसलिए बार बार वो जो वीडियो है आप जो देख रहे होंगे content में उसको देखते रहे हैं पूरा quality, geography, history जो भी महत्पून तत है आपको पता होगा आपको दिखता होगा content जो लोग बाई कर रखे हैं तो वो सब देखते रहे है math के भी 55-54 वीडियो है उसको देखते रहे है reasoning के भी 35 वीडियो है उसको देखते रहे है बिहार special के भी बहुत सारे 25-35 वीडियो है उसको देखते रहे है पस ये सब अगर आप देखते हैं तो कहीं से question बाहर नहीं जाएगा ठीक है बस देखते रहिए बार-बार पढ़िएगा आराम से याद रहेगा और यही सब कोश्चन आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं अब देखिए और यह जो चीज के बारे में जानकारी मिली है जो यह सब सुरोत है उसका सुरोत है अबास खां सेरवानी की रचना है तारीके सेरवानी की रचना है तो याद रखिएगा अबास खां सेरवानी सेरवानी जो है अबास खां इसी ने तारीक सेरवानी में सेरवान में ये सब जिक्र किया है चर्चा किया है ठीक है चलिए अब नेक्स्ट महापुरूस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे उनका नाम है गुरू गोविंद सिंग जो कि आपको पता होगा दसमे गुरू है और अंतिम गुरू भी है सिक धर्म के दसमे और अंतिम गुरू के गुरू गोविंद सिंग इनका जन्म पाटली पुत्र में हुआ था इसलिए बिहार के महापुरूस में हम लोग गुरू गोविंद सिंग के बारे में भी पढ़ते हैं चुकि गुरू गोविंद सिंग का जन्म जो हुआ था वो पाटली पुत्र जो पतना सीटी है वहीं प तो आठिस्वी में नादेर में एक अफगान द्वारा इनकी हत्या कर दी गई ठीक है और ये महतपून गुरू हैं अंतिम गुरू हैं इसलिए गुरू नानक देव महतपून हो जाते हैं सिख्धर्म के लिए इनके द्वारा खालसा पंथ कई बार पूछा कि खालसा पंथ की स जो है गुरु नानक देव के द्वारा ही किया गया था इन्हों ने ही मुगल समराज से संघर्स के लिए पाहुल पर्था दिक्षा जो पर्था है उसका परचलन किया था ठीक है तो पाहुल पर्था की सुरुआत किस ने की थी या पाहुल पर्था किस धर्म से जुरा हुआ है सिक धर्म से और सुरुवात किस ने किया था तो याद रखिएगा गुरू गोविन सिक जो की दसमे और अंतिम गुरू हैं और चुकी बिहार के बहापुरूस के रूप में हैं इसलिए यहाँ से कोश्चन पूछे जा सकते हैं अब सबसे जायदा महत्पूर्ण कोश्चन आपके एकजाम में आधनीक इतिहास के महापुरूस से आपके एकजाम में पूछे जाते हैं निश्चित रूप से यहाँ से एकाद कोश्चन तो आपको दिखाई दे ही देगा अब देखे डॉक्टर राजंदर परसाद के बारे में आपको पता ही होगा कि जीरादेई जो सिवान जिला है वहाँ पर इनका जन्म हुआ था और बहुत ही मेर्टोरियस स्टुडेंट भी रहे इसलिए आपका जो है मेधा दिवस 3 दिसंबर को मनाया जाता है क्या लिखने सर कलास कव लाइब होता है कुछ पता ही नहीं चलता पता चलेगा भी नहीं आपको चुकि हमको तो पता है और सभी लोग को बार बार हम बोलते भी है सारे आठ से दस लाइब कलास होता है आपने पूछा नहीं होगा इसलिए आपको पता नहीं चल रहा ठीक है बाकी लोग को पता है, सब लोग लाइब आ जाते हैं, सारे 8 से 10 के बीच में लाइब होता है, कभी-कभी एक-दो मिनिट आगे पीछे हो जाते हैं, अपने देखा होगा, 8.35 तक लाइब हो जाता है, इसलिए परिशान नहीं होना है, डेली यही टाइम होता है, चुप-चाप खोल करके, नोटिफिकेशन जाए तो जाए, नहीं जाए, फिर भी आप खोल करके, 8.35 में ओन कर दिया किजिए, दिखना सुरू हो जाएगा, ठीक है, चलिए, डॉक्टर राजंदर परसाद, या आप डिसेबल कर रखे होंगे, मैसेज आपके यहाँ नहीं गया, इसे जाता है आपका, जब भी हम लाइब होते हैं, डॉक्टर राजंदर परसाद, के बारे में जानेंगे, मेधा दिवस्त बहुत महत्पून है, याद रखिएगा, भारत के पर्थम राश्पती थे, जिन्हें देशरत्न के नाम से भी जाना जाता है, अगर पुछेगा, देश हाई अध्यक्ष के रूप में भी डॉक्टर राजंदर परसाद चुने गए थे, सम्मिधान सभा के, इनका जन्म 3 दिसंबर 1884 को बिहार के, कहां पर सीवान जी लेके, जो जीरादेई नामक जगा है, गाउं है, वहीं पर इनका जन्म हुआ था, ठीक है? अब देखिए बंग भंग आंदोलन, कई बार पूछेगा कि बंग भंग आंदोलन कब हुआ था, तो बंगाल विभाजन जब 1905 में हुआ था, उसके बाद बंग भंग आंदोलन हुआ था, तो इससे ये परभावित हुए थे, और 1906 में पटना कॉलेज के हॉल में अपने नेत्रित में बिहारी छात्र सम्मेलन का पर्थम अधिवेशन आजित किया था, अगर पूछेगा कि कब बिहारी छात्र सम्मेलन का अधिवेशन किया गया था, तो 1906 में बंग भंग आंदोलन के पश्चाद किसके द्वारा, तो डॉक्टर राजंदर परशाद के द्वारा तो ये सब question आपके exam में महत्पून हो जाता है, ठीक है, देखिए chance कैसे count होगा, जैसे बहुत लोग B8 कर रखे थे, TRE1 में बढ़े गए, तो वो chance आपका count नहीं होगा, ठीक है, chance जब से आप कह सकते हैं, जैसे 6 to 8 वाले हैं, तो 3 वार आपको मौका मिलेगा, chance हर एक, मतलब क सकते हैं कि हर एक category में आपको 3-3 chance मिलेगा, जैसे 11, 12 में भी 3 वार बेट सकते हैं, 6 to 8 में भी 3 वार बेट सकते हैं, 1 to 5 में भी 3 वार बेट सकते हैं, जिनको मतलब अहरता रखते हैं, ठीक है, पहली बार तो आप लोग बैठ गए थे, TRE1 में जो B8 वाले थे, तो वो आपक 40 मा अधिवेशन हुआ था, तो इसकी अध्यक्षता, अध्यक्ष डॉक्टर राजिंदर परसाद को ही चुना गया था, अगर पूछेगा कि कॉंग्रेस के के में अधिवेशन की अध्यक्षता, डॉक्टर राजिंदर परसाद के दोरा किया गया था, अत्यन थी महत्पून question है तो 48 अधिवेशन कहां पर हुआ था तो यह गया में हुआ था ठीक है sorry आगे जब Congress का अधिवेशन हम लोग पढ़ेंगे तो इसमें इसकी चर्चा करेंगे कि आखिर Congress का अधिवेशन कहां हुआ था अर्था अगे जो है modern history का पार्ट होगा मुझे ध्यान से इसका उतर गया है ठीक है Congress का अर्था अधिवेशन है उसमें इन्होंने ही अधिवेशन किया था अगर आगे चर्चा होगा तो देख लेंगे ठीक है तो बस डठर राज़ेंदर परशाद का ही बना हुआ है सबसे जाइदा समय तक भायत के राश्पती के रूप में ये रहे है ठीक है तो बस डठर राज़ेंदर परशाद से यही सब question you गोई ना आपके exam में पूसकता है अब आते हैं हसन इमाम के बारे में ठीक है ये भी एक कह सकते हैं कि वरिष्ट वरिष्टर थे उसमें के महत्पून देश के चुकि विहार से हसन इमाम और राष्टवादी नेता के रूप में भी इनको जाना जाता है और ये वर्स 1912 में कलकत्ता हाइकोट के पर्थम बिहारी न्याइधिस निक्त हुए थे चुकि उसमें कलकत्ता हाइकोट का ही निर्मान हुआ था 1774 इसमी में और उसके तहत 1912 इसमी में कलकत्ता हाइकोट के पर्थम बिहारी न्याइधिस थे इसलिए इनका नाम महत्पून है तथा बर्स 1921 में बिहार और उरिसा विधान परसत के पर्थम उपाध्यक्ष भी इनको चुना गया था निर्वाचित हुए थे ठीक है अब देखिए डॉक्टर सजदा नंसिन्हा के बारे में भी आप लोग जानते होंगे और इन्होंने बिहार बंगाल को कह सकते हैं बंगाल से बिहार बनाने में महतपून भूंका निभाय थी या एक परसिद कह सकते हैं अधिवक्ता थे वकील थे ठीक है दोकिए इनके वाड़े में क्या है ये भारत के परसिद सांशद रह चुके हैं मेंबर और पार्लियमेंट, सिक्छा बिद, बिद्वान भी थे, अधी वक्ता तो थे ही, साथ साथ एक पतरकार थे, साथ हुए भारत के समिधान सभा के ओस्थाई अध्यक्ष जो शुरुवात में बनाये गया था, 9 दिसंबर 1946 को, उसमें इनके ही माध्यम से ओस्थाई अध् अध्यक्ष कोन बने थे, तो याद रखेगा डॉक्टर राजंदर परसाथ, 9 दिसंबर 1946 को, उस्थाई अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर सजदान सिन्हा ही चुने गए थे, ठीक है, चलिए, और इनका नाम, अगर अगर पूछा जा कि बिहार का पिता कोन है, फादर करने वाले लोगों में उनका नाम सबसे परमुक है, याद रखेगा, बंगाल से बिहार को अलग राज का मानता दिलाने में, इन्होंने ही एरी चोटी किया था और बिहार एक अलग राज बना, तो कह सकते हैं ये कोशन बीपेसी में पूछा हुआ है, ठीक है, तो बिहार का पिता कह सकते हैं, बिहार को बनाने वाले कोन है, डॉक्टर सदान सिन्हा है, इन्होंने ही बंगाल से बिहार को अलग करवाया था, उसके बाद ये पर्थम भारतिय थे जिन्हें गवर्नर हाउस और लॉडर्स का सदस तथा प्रीवी काउंसील है तो सदस्ता परदान की तो ये किसले जाने जाते हैं, पर्थम भारतिय गवर्नर के रूप में इनकी न्युक्ति की गई थी, पर्थम भारतिय गवर्नर, अगर पूछेगा तो याद रखेगा सत्यंद परसाद सिन्हा, ठीक है, न्युक्त की गई थी, सत्यंद परसाद सिन्हा, बंगाल के अगर पूछेगा कि बाइसराय के कौॉंसिल जो थी उसमें विधी सदस के रुप में पहले बिहारी कौन थे? तो सत्यंद प्रसाश सिन्ह थे जिनको कि बाइसराय का जो कौंसिल था उसमें परथम बिहार के इकलवते कह सकते हैं विधी सदस के रूप में चुना गया था तो सत्यंत परसासिन्हा और भारतिये गवर्नर के रूप में ये बिहारी थे पर्थम ठीक है तो सत्यंत परसासिन्हा का नाम याद रखेगा उसके बाद है यहाँ पर पर्थम विश्यूद के पश्चा इन्हें लॉर्ड की उपादी दी गई तथा वह अंडर सेक्रेटी ओफ एस्टेट फॉर इंडिया के पद पर नुक्त कर दिये गए वर्स उनिस्वा उनेश के भारत सरकार अधनियम उनिस्वा उनेश में आपको पता होगा कौन सा अधनियम आया था मॉन्टेंग्यू चेम्स पत्र भी दे दिया था तो ये कहानी थी सत्ञ परसाज सिन्हा की अब आते हैं मौलाना मजरूल हग इससे कौश्चन खोब पूछता है ठीक है इससे question मजरूल हक के बारे में खुब पूछेगा ठीक है यहां से question चुकि जो और शहियोग आंदोलन है बिहार में जो 1921 में उसमें इनकी भूमका बहुती महत्पून है ठीक है बिध्या फिर बिहार बिध्या पीठ का निर्मान कराने में भी इनकी भूमका है और सबसे का योगदान था इसलिए यहां से question निश्चित रूप से विपेसी बारबार पूछता है मजरूल हक के बारे में ठीक है तो यहां से देखे क्या है मौलाना मजरूल हक का जन्म 22 दिसंबर 1868 इस भी को पटना जिले के ब्रहंपूर के थाना मनेर में हुआ था मनेर सरीफ जो ह पटना में ही पड़ता है वहीं पे इनका जन्म हुआ था वे बकालत के सिक्षा प्राप्त करने के उद्देश से इंग्लेंड भी गए और वहीं उन्होंने संपून भारत को एक मज़ पर लाने के उद्देश से ठीक है क्या बनाया था अंजून ए इसलामिया नामक संगठन किसने बनाय था तो याद रखेगा अंजून ए इसलामिया नामक संगठन मजरूल हक के द्वारा बनाया गया था बहुती महतपून है भारत आने के पस्चाथ 1903 में छपरा नगर पालिका के उपाध्यक्ष चुनेगे वर्स 1909 में बिहार कॉंग्रेस कमीटी के उपाध्यक् अस्थापना के समय इन्हें सभापती के रूप में चुना गया यानि बिहार में होम रूलिंग के सभापती कौन थे तो मजरूल हक और सैयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन में भी इन्होंने 1921 में सक्रिय भूम का निवाई थी और इन्होंने यह कोशन भी प्यसी का फे जो है किसने प्रकासित किया था तो याद रखेगा मजरूल हक मौलाना मजरूल हक पतना में इन्होंने सदाकत आसरम जो है अभी आपका पतना में उसकी भी नीव रखी थी बिहार विद्यापीट जो है आपका पतना में उसके भी कुलाधी पती रहे थे और महात्मा गांध ही ने देश भूसन की उपाधी दी थी तो अगर पूचेगा कि देश भूसन किसे कहा गया किसके द्वारा मतलब महत्मा गंधी के द्वारा देश भूसन की उपाधी किसे दी गई थी तो याद रखिएगा मजरूल हक मजरूल हक एस्टेडियम भी है पत्ना में पत्ना में जो किर्केट का स्टेडियम है उसका भी नाम क्या है मजरूल हक स्टेडियम याद रखिएगा तो ये कोई कमजोर परस्टनाल्टी नहीं है ठीक है एक महत्पून परस्टनाल्टी के रुप में बिहार के ये माने जाते हैं मजरूल हक याद रखिएगा चलिए अब आते हैं रामधारीशी दिनकर पहुत ही महतपून लेखक कभी के रूप में ये जाने जाते हैं याद रखिएगा रामधारीशी दिनकर जो की बेगुसराय जिला के ही हमी लोग के जिला के हैं हम भी आपके बेगुसराय जिला से ही बिलॉंग करते हैं तो रामधारी सी दिनकर हिंदी के परमुक लेखक कवी वो निवंधकार थे ठीक है जिनका जनव 23 दिसंबर 1908 को बिहार राज के बेगु सराजिला में इस्थित सिमरिया नामक गाउं में हुआ था ठीक है इन्होंने साहित की दोनों विधा गद और पद गद मतलब क्या होता ह वे आधनिक यूग के स्रेष्ट वीरस वीरस मतलब ओजपूर्ण जो बीड़ता की बखान करे उस कवी के रूप में इनको जाना जाता है इन्होंने संस्कृत बांगला अंग्रेजी और उर्दू का भी गहन अध्यान किया था ठीक है ऐसा ही कोई कवी नहीं बनता है पहले तो बिद्वान बनना परता उसके लिए सभी विश्यक के जानकार बने और फिर वो कवी भी बने और बहुत सारी कविताय उनकी जो है महत्पूर्ण फेमस भी हुई ठीक है चलिए दिनकर स्वतंता पुर्व एवं देखिए इनका जो कह सकते हैं कि दिनकर स्वतंता के खिलाब करने के रूप में जबकि स्वतंता पस्चात राष्ट कवी के नाम से जाने जाते हैं और वे चायादार कवियों की पहली पीढ़ी के कवी थे एक और उनकी कविताओं में ओज विद्रोह अक्रोश क्रांती की पुकार है तो दूसरी और कोमल स्रिंगारिक भावन का अविव्यक्ति भी है इन दोनों परविट्यों का चरम उतकर्स हम उनकी कुरूचेत्र और उर्वर्शी नामक किर्ती में देख सकते तो कई बार पूछा हुआ उर्वर्शी किसकी किर्ती है तो रामधारिसी दिनकर याद रखिएगा उर्वर्शी किर्ती है तो रामधार इसी दिनकर की है ठीक है यह तीनवार राजसभा के सदस्वी रहे थे चलिए तो यह मात्पूर्ण रामधार इसी दिनकर के बारे में जानगे अब आते हैं भिखारी टाकूर जिसको कि भोजपूरी सेक्स्पियर कहा जाता है भोजपूरी लेंग्वेज में इनको भोजपूरी का सेक्सपियर किसको कहा जाता है बिखारी ठाकूर को कहा जाता है ठीक है इनके बारे में भी थोड़ा सजा लिजे भोजपूरी में ही इनको भोजपूरी बहुत जादा पसंद था और भोजपूरी में ही इनका जो भी कला संस्किर्ति है जो भी अभनय है या जो भी लोग जागरन के माध्यम से इन्होंने रग कर्मी की भूम का निभाई कलाकार तो भोजपूरी में ही ठीक है वे भोजपूरी गितों और नाटकों की रचना और अपने समाजी कारजों के लिए परसिद्ध है बिखारी ठाकूर किसके लिए है भोजपूरी जो गीत है लोग गीत है उसकी सिद्धी थी भिखारी ठाकुर का कभी गीतका नाटक का नाट ने देशक लोग संगितकार और अभिनेता भी थे नाट पर बार से ही मतलब नाचने गाने का इनका परिवार शुरू से ही था इसलिए उन्हें भोजपूरी का सेक्स पियर भी कहा जाता है ये कोश्चन पूसकता पिहार सरकार पर्तिवर्स भोजपूरी सहित के छेत में उलखनिय भूंका निभाने वाले सहितकारों को भिखारी ठाकुर भोजपूरी समान से समानित करती है तो इतना याद रखेगा भोजपूरी में इस्का बहुत ही महत्तपुण योगदान है बस पूछेगा तो वही लए पूछेगा अब हिंदी के कभी हैं फनिश्वनाथ रेनु ठीक है फनिश्वनाथ रेनु के बारे में भी देखे ये बिहार के ही सारे महापुरूसें कभी हैं इतिहासकार हैं या फिर करांती कारक हैं करांती कारी हैं जो की राष्टियांदोलन मे या राष्टवादी नेता हैं वही सब वैक्ति के बारे में हम पर रहे हैं तो निश्चित रूप से बिहार इस्पेसल हो चाहिए इतिहासों कहीं न कहीं कोश्चन दिखी ही जाएगा आपको ठीकर चले फनिश्वा नाथ रेनू का जन्म 4 मार्च 1921 को बिहार के अररिया जिले में आंचलिकता को आंदोलन के रूप में अरम करने का सरे रेनू यानि आंचलिक उपन्यास जो है इनका मैला आचल आपने पढ़ा होगा मैला आचल किसकी किर्ति है तो फनिश्वा नाथ रेनू की मैला आचल को ही जाता है मैला आचल इनका पर्थम उपन्यास है कई बार प को पद्म स्री पुरुसकार भी दिया गया था इनकी लेखक सेली वर्ण नात्मक थी जिसमें पात्र के परतेक मनोवेग्यानिक सोच का भिवरन लुभावने तरीके से किया जाता था इनकी लगभक परतेक कहानी में पात्रों की सोच घटनाओं से प्रेरित होती थी एक आदीम रात्री की महक ठीक है चली हाँ देखिए अब बिद्यापती से निश्चित रूप से पूछता है बिप्यसी का फैबरेट है बिद्यापती ठीक है किर्ती लता और किर्ती पता का कई बार पूछे गए किन खी रचना है किर्ती लता और किर्ती पता का बिद्यापती की ही को ने मैथिल कोकिल के नाम से किणको कहा जाता तो विद्यापती ठीक है जो लोग हिंदी साहित पढ़ते होंगे तो उसमें विद्यापती के बारे में जरूर पढ़ते होंगे चॉटे मेथिल कोकिल के नाम से परसिद कभी विद्यापती का जन्म 1380 में विश्वी ग्राम जो की मधुवनी में है वहाँ पे हुआ था विद्यापती को संस्कृत अभरंस अवहर मेथली आदी भासाओं पर समान पकर था इन्होंने इन सभी भासाओं में अनेक किर्थियों की रचना की है सिंगार एवं सास्त्र के महाकवी विद्यापती ने अनेक राजाओं के राजदर्बार में समान जना की स्थिति प्राप्त की थी और मेथली को उन्होंने उतकर्ष पे पहुँचाया था तो मेथली लेंग्वेज जो लोग पढ़ते होंगे तो विद्यापती के बारे में गया जाने वाला गीत है चलिए अब सिप पूजन सहाय ये उतना महत्पूर नहीं है आज तक नहीं पूछा गया लेकिन फिर भी पर लेते हैं सिप पूजन सहाय का जन्म 9 अगस्त 893 को बिहार राज के भोजपूर जीले में हुआ था जो हिंदी के परसिद उपन्यासका कहानिकार संपादक पतरकार के रूप में परसिद्ध है इन्होंने जागरन हिमाले माधरी वालक आदी कई परतिष्टित पतरिकाओं का संपादन किया है और 1924 इसवी में लखनों में प्रेम चंद के साथ माधरी का संपादन भी किया चार खंडों में इनकी समस्त रचना इ यह जाने जाते हैं ठीक है चलिए और इनको भी आगे चल करके पद्भूसन का पुरुसकार मिला है उतना महत्पूर नहीं है अब राम ब्रिक्ष बेनिपूरी यह थोरा सा जाइदा महत्पूर है राम ब्रिक्ष बेनिपूरी का जन्म 23 दिसम्मा अठाइसवा नीन उन्वे को बिहार राज के मुझपरपूर जिला में इस्तित जो बेजीपूर है वहीं पे इनका जन्म हुआ था वे सच्चे देशभक थे जिन्होंने भारते स्वतंता संग्राम में आठ वर्स जेल में बिताए थे राम ब्रिक्ष बेनिपूरी के बारे में इनकी परसिद्धी गद लेखन के छेतर में कहानी लिखते थे जो एक जाने माने पत्रकार भी थे कौन तो राम ब्रिक्ष बेनिपूरी इन्होंने कई समाचार पत्र खास करके याद रखेंगा यूवक का जो 1929 में संपाधन किया था वो किसने किया था यूवक जो कह सकते हैं यहाँ पे समाचार प रहे थे अब नेक्स्ट आता है जानकी बल्लव सास्त्री जानकी बल्लव सास्त्री का जन्म 15 जन्म उनिश्व सुले को बिहार राज के गया जीले में और मेगरा नामक ग्राम में हुआ था इन्होंने हिंदी अंग्रेजी संस्कीत प्राकिर्ट पाली आदी भासों में जो है नागा अर्जुन तथा मेथली में यात्री उपनाम से रसनाई की है इनका जन्म 1911 एस्वी में 30 जुन बिहार के मधवनी जिला में इस्ति सतलखा नामके ग्राम में हुआ था ठीक है तो ये सब उतने महत्पूर नहीं लेखा के हैं पर लीजेगा आप लोग नोट्स में लि होगा डॉक्टर अनुगरह नारायन सिन्हा है का जन्म 18 जुन 1887 को बिहार राज के औरंगा वाजिले के पोई अवा नामक ग्राम में हुआ था इन्होंने अंग्रेजों के विरुद महत्मा गौंधी और डॉक्टर राजंदर परसाद के साथ चंपारन जो सत्यागरह है उस में अनुगरह नारायन सिन्हें भी भूमका निभाई थी इन्हों ने आधनिक बिहार के निर्मान में महत्वपूर्ण भूमका निभाई और इनको बिहार विभूती कहा जाता है या कोशन पूछा हुआ विपसी में बिहार विभूती किन्हें कहा जाता है याद रखेगा बिहार बिभूती किन्हें कहा जाता है अनुगरह नरायन सिंग बिहार के स्री बताइए आप लोग बिहार के स्री किसको यह भी विप्यसी पिछले बार पूछा था बिहार के स्री बताइए तो स्री क्रिशन सिंग याद रखिएगा और बिहार बिभूती यही सब कोश्चन चोटा चोटा पूछ देगा कनफ्यूज हो जाईएगा तो इसलिए पढ़ाना जरूरी है नहीं भी पढ़ाते तो कोई जायदा यह नहीं था लेकिन फिर भी मैं चाहता हूं कि आपका कोई चूटे ना कोश्चन निश्चित रूप से कोई ना कोई इतना हरेक महाप्रूस बिहार का बिभूती है तो कोई ना कोई कोश्चन बिहार इस्पेसल में जो 40 नमर में है वो दीखी जाएगा ठीक है तो बिहार बिभूती के रूप में अनुगरह नारायन सिंग को जाना जा ये बनाए गए थे अनुगरह नरायन सिंग, 1928 में बिहार परदेश कॉंग्रेश के भी अध्यक्ष निर्वाजित हुए थे, 1935 में अखिल भागत्य कॉंग्रेश कमीटी के सलस्के रूप में भी मनोनित हुए, 1946-1952 में इन्हें स्री कृष्ण सी की सरकार में बित मंत्री, सरम और किर्सी आदि विभागु का भी दैट दिया गया था, यानि जब बिहार में मुख मंत्री स्री कृष्ण सिंग थे, बिहार के पर्थम मुख मंत्री के रूप में, तो उस समय इनको बित सरम और किर्सी विभा भी दिया गया था स्री अनुगराह नरायन सिंग जी को ठीक है अब आते हैं करपूरी ठाकुर अभी भारत रतन इनको मिला है तो हो सकता है इससे रिलेटेड निश्चित रूप से कोश्चन पूछे जाएंगे भारत रतन चुकी इनकी घोशना हो चुकी है नाम का तो करपूर करपूरी ठाकुर के बारे में जरूर पढ़ की जाए यहां से एक कोश्चन आपके एकजाम में एकदम संभावना पूरा परवल है 110% करपूरी ठाकुर का जन्म 24 जनवरी 1924 को बिहार राज के समस्तिपूर जिला में स्थित पितोंजिया नामक गाउं में हुआ था याद र सुतंता सेनानी भी हैं सिक्षक भी हैं और एक राजनितिक भी थे बिहार की राजनितिक के चनक के कहे जाते हैं सुतंता संगराम में अमर सेनानी जन्नायक करपूरी ठाकुर सच्चे अर्थों में गरीवों के मसीहा लोकनायक जैपरकास लोकनायक किसको कहा जा रहा है तो ज लोकनायक जय प्रकास नारायन, लोकनायक की उपाधि किसको दी गई है, तो लोकनायक कोन है तो जय प्रकास नारायन है, और डॉक्टर राम् वनोहर रोहिया जो की एक समाजवादी चिंतक है उनके ये सिस रहे थे कर पूरिठा कोल, बर्स 1902 में पहली बार विधायक बने, 1902 स मुख मंत्री थे ठीक है वे 22.1970 से 2.1971 24.1970 से 89 के दो बार विहार के मुख मंत्री पद पर बने थे यानि दो बार मुख मंत्री के पद पर भी बने थे करपुरी ठाकूर ठीक है चलिए बहुत महापुरू से हम भी ठक बे बोल बोल करके ठीक है लेकिन आज सारे बिहार के पर थम मुख मंत्री बने थे श्री क्रिशन सिंग ठीक है बिहार के श्री भी है ये कोश्चन बीपेस्टी में पिछले बार पूछा था चलिए कितना है देख लेते हैं बहुत बाहुत बचा हुआ है चलिए लेकिन कोशिस करते हैं कि आपका पूरा कंपलीट हो जाए तेजी में जो महत्पूण है वो तत्थ को बताते है ठीक है चलिए अब आते हैं क्रिश्न बल्लव साहाई के बारे में थोड़ा बहुत बस जान लिजे जो महात्वपूर्ण है वो हमने लगभग बता ही दिया है थोड़ा बहुत केबल जान के रखे बिहार के महापुरूस है कहां कहां हो सकता है काद कोश्चन पूर्ण दे क्रिश्न बल्लव साहाई के का ज सकते हैं और उनिस्वा तिरसर सरसथ तक वे राज के मुख मंत्री बने रहे तो ये भी विहार के मुख मंत्री के रूप में जो है आपका तिरसर सरसथ चार साल कृष्ण बल्लब सहाई भी बने थे ICS का पद को ठुकरा दिया था उन्हें बिहार में भूमी सुधार का जनक भी माना जाता है अगर पूछेगा कि बिहार में भूमी सुधार का जनक किने माना जाता है ये कोश्चन यहां से बन सकता है ठीक है तो बिहार में भूमी सुधार का जनक जो है कृष्ण बल्लब सहाई को माना जाता है बिहार में भूमी जो सुधार है उसका जनक किसको माना जाता है तो कृष्ण बल्लव सहाय को माना जाता है क्योंकि उन्हीं के परियास से बिहार में भूमी सुधार अधनियम लागू किया गया किनके प्रियासे तो कृष्ण बल्लव सहाई के प्रियासे बिहार में क्या हुआ कि भूमी सुधार अधनियम लागू किया गया अब आते हैं खुदा बक्स खां खुदा बक्स खां का जन्म दो औगस्त 8 Brady-42 को बिहार राज के सीवान जीले में स्थित उखाई नामक ग्राम में हुआ था खुदा बक्स लैबरेरी पतना में आप लोग को पता हुआ खुदा बक्स खां पतना के परसिद खुदा बक्स लैबरेरी के संस्थापक थे इसे पुर्मे औरियंटल पब्लिक लाइब्रेरी के नाम से जाना जाता था आज यह रास्टिय महत्व की संस्था है मान ली गई है क्योंकि 1979 में संसथ के एक अधिनियम द्वारा इस गरंथालय का नियंत्रान भारस सरकार के आधीन है यहां पर उर्दो फार्सी अर्वी की हजारो पांडू लीपिया अब कर यहां पांडू लीपि क्या होता है जिसमें कहानी के साथ साथ छोटे छोटे चितर भी बनाए रहते हैं उसको पांडू लीपि कहा है चोटे छोटे चितर ठीक है यहां से question निश्चित रूप से जया पर देखे ये फिर महत्पून हो जाता है आपको देखने से ही पता चल जाएगा कि BPSC कौन जगा से question पूछता है तो जया परकाश नारायन एकदम महत्पून है भारत छोरो आंदोलन आजाद दस्ता ये सम्में इनकी बहुत बड़ी भू जया परकाश नारायन भारते सोतंता सेनानी समाज सिवक एवं राजनेता थे संपूर्ण करांती के जनक भी इनको कहा जाता जया परकाश नारायन को जिनने लोक नायक के नाम से भी जाना जाता है तो कही बार पुछेगा लोक नायक किनको कहा जाता है तो याद रखेगा ज 10102 को बिहार राज के सारण जिले में सिताब द्यारा नामक घौंँ में हुआ था तो जैप्रकास नरान का जन मैं सारण जिला में अब आते हैं 1974 में छात्र आंदोलन का नित्वित स्विकार करते हुए उन्होंने 1917 में इंद्रा गांधी सरकार के खिलाफ संपून करांटी की सुरवात किस ने की थी तो जैपरकास नारण ने आजाद दस्ता का निर्वान किस ने किया था भारत चोर आंदोलन के दुरान तो ज उन्हें समाज सेवा के लिए 1965 में मैकसेस पुरुषकार भी दिया गया था जो फिलिपिन सरकार के दिया जाता है इसके अतरिक तो निस्वा निनौनवय में मर्नो प्रांत भायत रतर से भी संभानित किया था कब निस्वा निनौनवय किन को तो जैपरकास नारण को इनके ज बीवारा लिखा गया啊 परकासित क्या गया था जय परकास नायांड के जिवनी पर अधारित पुस्तख है ठीक है चलिए आब एक फिल्म देखें होंगे जब तक तोरेगा नहीं तब तक छोरेगा नहीं दसरत मौंजी के बारे में एक फिल्म आपने देखा होगा ठीक है दसरत मौंजी का जन्म 1934 में बिहार राज के गया जिले में इस्तित्व गहलोर नावा ग्राम में हुआ था इन्हें मौंटेन में के नाम से भी जाना जाता चुकि इन्होंने क्या क्या था मौंटेन परवत को तोर करके गास्ता बना दिया इसका परमुख कारण यह है कि इन्होंने केवल एक हतहुरा और छेनी के मदद से अकेले ही पर सो तक अथक परिश्रम किया, बाइस बर्स लगे इनको और इनके द्वारा बनाए गई सरक अत्री और बाजीर गंज बलॉक की दूरी 55 किलो मीटर से घट करके 16 किलो मीटर कर दिया, ठीक है, तो निश्वार्द भावनासिनों ने जो है सरके बनाई थे, बिहार की इस महान भी होती ने बुलंद होसलों से घर परिवार जिले राज देश का नाम पूरे विश्व में रोशन कर दिया, उनकी जीवनी पे अधारित एक फिल्म मांजी दा माउंटेड में 2015 में निर्देश केतना महता द्वारा बनाए गई, जिसमें नवाजु दिन सिद्ध की जो है द बीर कुमर सिंग्झ दो गोस्ट्थे गई, कोई पूछे ना पूछे यह पूछे गई, ठीक है, बीर कुमर सि आपको पता ही, 1857 की करांती में क्या भूम का पूरा कहानी ही बताए गे, और आपके कौन्टेंट में परा भी होगा, 1857 की भूम का तो उसमें आप देखेंगे इनके बारे में बावु बीर कुमर सिंग 1857 की पर्थम भारतिय रास्टिय जो स्वतंता सहिनाम है या सीपाही विद्रों के महानाइक के रूप में ये जाने जाते हैं इनका जन्म 23 अपरेल 1777 को बिहार राज किये भोजपूर जिला के कहां पे हुआ था तो जगदिसपूर और जगदिसपूर के ये जमिंदार परिवार से जुरे हुए था जमिंदार खुद भी थे ठीक है बिहार में दानापूर शाबनी के सैनिक का साथ इनको मिला जब दाना आगा जोस नहीं पुराना था तो सब कहते हैं बीर कुमर सिंग क्या था बराव बीर मर्दाना था या कुछ इस तरीका से पंक्ति है बहुत अच्छा पंक्ति है अठाशन तावन की करांती में जब पढ़ाएंगे तो इसमें आपको सुनाएंगे ठीक है तो 75 साल के उम में बिद्रो को का सफल ने तूइद किया था ठीक है तो यहां पे तो सौट सौट में है महापुरूस के बारे में तो बीर कुमर सिंग अठाशन तावन के महानायक के रूप में बिहार के तरब से जो की आरा भोजपूर के जगदिसपूर के हैं जिनोंने अठाशन तावन की कि 2016 को बिहार राज के बकसर जिला में इस्थित डुम्राव नामक गाउं में हुआ था इनका असली नाम कमरुद्दीन खाँ था क्या नाम है बिस्मिल्ला खां का ही नाम असली कमरुद्दीन खाँ था 1956 में इने संगीत नाटक एक आदमी पुरुषकार से सम्मानित किया गया उनिस्था इसमीं पदम स्री उनिस्था इसमीं पदम भूसन और पदम विभूसन तथा 2001 में भात रतन से भी इनको सम्मानित किया गया था जब 15 अगस 1947 में जब देस आज़ाद हुआ था तो उस दिन लाल किला पर जो सुतनता दिवस्था आउयृत हुआ था तो तो उसमें सहनाई का बादन इन्हों ने किया था किसने बिस्मिल्ला खां कहां कहें तो बक्सर जिला के डुमराओ कहें बिस्मिल्ला खां सहनाय वादक हैं और इनको भात रत्म के सम्मान से भी इनको सम्मानित किया गया है अब आज़ जाए बीपी मंडल, मंडल आयोग के वारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा बीपी मंडल ठीक है जिन्होंने पिछरे वर्ग को अधिकार दिलाया आरक्षन दिलाया उनके वारे में बिन देश्वरी परसाद मंडल इनका पूरा नाम था भापतिय संसद के सदस्के रूप में बिहार के साथ में मुख मंत्री और दूतिय पिछरा वर्ग आयोग के अध्य बीपी मंडल को ही बनाए गया था अध्यक्ष और फर्वरी उनिश्वार सर से 22 मार्च उनिश्वार सर तक इन्हें बिहार का मुख मंत्री रहने का भी स्वभाग मिला था तो बीपी मंडल के ही अध्यक्षता में जो आपका पिछरा वर्ग आयोग का गठन हुआ जो की परखंड में खनवा नाम ग्राम में हुआ था जबकि उनका पैत्री गाउं सेखपूरा जिला के बर्वीघा परखंड में इस्तित माउर है जिगा का नाम है डॉक्टर राइंदर परसात था नुगरा नरायन सीन्हा के साथ वे भी कहां पे आधनिक बिहार के निर्माता के ग्रूप में जाने जाते हैं उन्हें बिहार के स्री के नाम से जाना जाता है यही कोशन बिप्यासी पूछा था बिहार के स्री के नाम से किन को जाना जाता है तो स्री क्रिशन सीन्ह को जाना जाता है 1916 में जब लखनों का कॉंग्रेस अदिवेशन हुआ था इन्होंने वहाँ पे सक्रिय भूमका निभाई और होम रूल आंदोलन में भी इन्होंने बर्चर करके हिसा लिया था 1929 में स्वानपूर मिला में जब स्वामी साजाना सुर्शती किसान अंदोलन कर रहे थे तो वहाँ पर भी उनके साथ इन्होंने किसान सभा के गठन में भी भूमका निभाई ठीक है चलिए उसके बिहार में स्वायज सासन का जब सुभारम 1937 में को हुआ तो कॉंग्रेस सरकार का गठन हुआ और स्री कृष्ण सी को बिहार का पहला परधान मंत्री अगर पूस दे बिहार का पहला परधान मंत्री तो गलत कोश्चन नहीं है चुकि जो स्वायज सासन का अस्थापना हुआ था 1937 में बिहार में तो वहाँ पर बिहार का कॉंग्रेस सरकार का जो गठन हुआ था उसमें स्री कृष्ण सी को बिहार का पहला परधान मंत्री तत काली समय में मुख मंत्री को परधान मंत्री कहा जाता था तो बनाय गया थ तो परद्धान मंत्री एगर पोच्छ दे तो कोई गलत सवाल नहीं है यह स्रिकृत सिंक्रिस्ञ बिहार के पहले परद्धान मंत्री है स्री कृष्ण सिंह के बारे में भी जानगे बिहार के स्री जननायक रपूरी ठाकूर के भी वारे में जानगे लोक नायक जैपरकास नारायन के भी आप जानगे बहुत सारे आर्जहट के बारे में आपने जाना दसरत मांजी के बारे में जाना तो बहुत सारे बिहार के जितने भी विहूती थी विहूती हैं थे उनके बारे में आपको हमने तेजी से थोड़ा तेजी में हमने बताया लेकिन महतफून चीज आपको बता दिया अनुगरा नाइन सिंग के बारे में जान के बलव सास्त्री के बारे में ठीक है बहुत सारे महापुरशो के बारे में आज हमने बताया है तो नोटस आपको WhatsApp ग्रूप में भी है content में भी बिहार a special में यह आपको दिखाई देगा तो वहां से भी डाउनलोड करके पड़ सकते हैं बाकि हमने जो इसमें समझाने वाला कोई चीज था नहीं बाकि जो भी कहानी है बस उसको हमने महतपून क्या है क्या याद रखना है उसको आपको repeat करा दिया बस यहां से निश्चित रूप से दो तीन question आपको उमीद कीजिए कि बिहार a specific जो 40 नमर का portion है वहां पे आ सकता है कोई न कोई question दो तीन question तो आ ही जाएगे ठीक है उमीद करते हैं कि आप लोग को बहुत सारा च कर दो होंने कि आपको आपको यहां रखना है